हेलो एवरीवन, मैं नंदिनी, आप सभी को वेलकम है मेरा पीसीओडी चैनल pregnancy टिप्स पे। तो आप सभी को वेलकम है। और अब मैं आए दिन पीसीओडी पे वीडियो बनाती रहती हूँ, तो आपको ज़रूर कुछ फ़ायदा हुआ होगा। अगर नहीं भी हो, हुआ होगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं pregnancy से रिलेटेड वीडियो बनाती रहती हूँ, जिससे आप जल्दी प्रेग्नेंट हो सकते हो, या फिर pregnancy के बाद की टिप्स भी मैं बताती हूँ। तो आप जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को, बेल घंटी को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगा, हर वीडियो देख सकते हो। और अगर आपको कुछ पर्सनल बातें करनी है जो यहाँ पे आप नहीं बता सकते हो कमेंट्स बॉक्स में, तो आप इंस्टाग्राम पे जाइए, मेरे पेज को फॉलो करें या ना करें, वहाँ पे जाके मैसेज करें, मुझसे बातें करें, या फिर अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं, जो कि मैं आपको यूट्यूब के थ्रू वीडियो बना के दे सकती हूँ। तो मेरा इंस्टाग्राम की आईडी है Nandini_prasad, आप वहाँ पे सर्च कीजिएगा तो आ जाएगा। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए मैं सीधे वीडियो के ऊपर जाती हूँ कि आखिर किस टॉपिक पे मैं बात कर रही हूँ। तो मैं आज बात करने वाली हूँ कि जिनको पीसीओडी हो जाता है और बेबी कंसीव नहीं कर पाते हैं, तो आखिर ये कितने लोग मान लेते हैं कि पीसीओडी अगर हो गया है तो क्या मैं बेबी कंसीव नहीं कर सकती हूँ, क्या वो बिना माँ बने ही मतलब रहेंगे? तो ऐसा कोई बात नहीं है। मैंने खुद PCOD pregnancy conceive किया है, मेरा पीसीओडी रहने के बावजूद भी मैंने pregnancy कंसीव किया है। तो सबसे पहले तो आपको पीरियड को देखना होगा कि आपका पीरियड कितने दिन का टाइमिंग पे आता है, तीस दिन का आता है, अट्ठाईस दिन का आता है, या फिर उससे भी कम आता है, या फिर पीसीओडी में देखा गया है कि दो तीन महीने पीरियड आता ही नहीं है। तो पहले आप ये जान लीजिए कि आपका पीरियड किस बेसिस पे है, वन मंथ के है या फिर दो तीन मंथ बाद ही आता है। तो अगर दो तीन महीने बाद आता है तो हो सकता है कि आपको पीसीओडी नहीं पीसीओएस है। तो पीसीओडी और पीसीओएस दोनों एक ही हैं, दोनों एक ही सिम्टम्स होता है, दोनों का मेडिसिन एक ही चलता है। तो आप टेंशन नहीं लीजिए कि ये पीसीओएस क्या है। जो पीसीओडी है, पीसीओडी एस पीसीओएस, तो एक ही सिम्टम्स होते हैं, एक ही मेडिसिन चलती है। ऐसी ये पीसीओडी का कोई ख़ास इलाज है नहीं, वो आपको खुद पे वर्क करना पड़ता है। मैंने किया है, तो मैं आप लोगों को मोटिवेट करती हूँ जिससे आप भी जल्दी pregnancy कंसीव कर लो और आप भी जल्दी माँ बन जाओ। मैं पीसीओडी जानने के बाद जब मैं जानी थी तो उसके एक साल के अंदर में मैंने अपना pregnancy कंसीव कर लिया। इसीलिए मैं आप लोगों को भी बताती हूँ कि जिससे आप भी बहुत जल्द प्रेग्नेंट हो जाओ और अपने आप, आप माँ बन सको। तो अगर आपको पीसीओडी है और आप चाहते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो जाइए, तो उसके लिए बस थोड़ा बहुत पंद्रह बीस दिन आपको खुद पे मैनेज करना पड़ेगा, खुद पे हार्डवर्क करना पड़ेगा, जो मैं पिछले वीडियो में बताते बताई हूँ, तो आप जाके वहाँ पे देख लीजिए, जिससे आपको पता चलेगा कि आपको क्या-क्या करना है। और इस वीडियो में मैं बात करूँगी कि अगर आपको पीरियड इनरेगुलर हो रहा है तो फिर आप कैसे माँ बनिएगा। तो उसके लिए भी बहुत बड़ा टिप्स है, जो कि हम अपने डॉक्टर से पूछे थे तो वो बताए हैं हमको कि आखिर कैसे कैसे क्या मैनेज करना होता है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि अगर आपका पीरियड अट्ठाईस दिन का है तो आप पहले कैलकुलेशन कर लीजिए कि आपका मतलब इस महीने में अगर अट्ठाईस दिन में आ गया तो फिर अगला महीना में कितने दिन पे आ रहा है। तो हो सकता है कि आपको दो दिन पीछे हो जाएगा, जैसे अट्ठाईस दिन नहीं बाईस दिन हो जाएगा। तो वो अनुसार से आप अपने हस्बैंड के साथ आप इंटरकोर्स कर सकते हो कि आप मतलब देख सकते हो कि पीरियड के बाद आपका ओवुलेशन कब हो रहा है, आपको वाइट डिस्चार्ज कब हो रहा है, तो वो अनुसार से आप इंटरकोर्स कर सकते हो। जो कि मैं वीडियो में बताई हूँ कि ओवुलेशन कब होता है, पिछले वाले वीडियो जाके आप देख लीजिए कि आखिर पीरियड के कितने दिन बाद ओवुलेशन होता है। तो वो अनुसार से आप कैलकुलेशन करके आप अपना हस्बैंड के साथ, पार्टनर के साथ इंटरमेट होइए और आप जल्दी से प्रेग्नेंट हो जाइए। ये एक बहुत बड़ा टिप्स था। और दूसरी टिप्स मैं बता रही हूँ कि अगर आपको, आपको पीसीओडी नहीं भी है और pregnancy कंसीव नहीं हो रहा है तो क्या आप कीजिएगा जिससे आपको जल्दी pregnancy कंसीव हो जाएगा। तो सबसे पहले आप अपने पार्टनर के साथ जब आप शारीरिक संबंध बनाते हो तो आप लेग पोजीशन में आ जाइए, जो कि मैं इस वीडियो के थ्रू, इस पिक के थ्रू आपको बता रही हूँ। तो आप इस कंडीशन में बस दो से तीन मिनट रहिए आफ्टर इंटरमेट होने के बाद, तो आपका pregnancy कंसीव होने का बहुत ज़्यादा चांस रहेगा। तो आप ये ज़रूर कर लीजिए कि पहले आप अपने कमर के पास एक पिलो रख लीजिएगा और करीब दो मिनट या तीन मिनट रहिएगा उस तरह से उस पोजीशन में pregnancy कंसीव होने का बहुत ज़्यादा चांस बढ़ जाता है। और इसके बाद मैं आपको ये भी चीज़ बता देती हूँ कि अगर आप अपने पार्टनर के साथ इंटरमेट हो हुए हैं तो आप तुरंत से एकदम से बाथरूम आपको नहीं जाना है, कम कम से कम थर्टी मिनट्स का गैप रखना है, थर्टी मिनट्स बाद ही जाना है। तो आ, ये आपको pregnancy कंसीव होने में बहुत ज़्यादा चांस रहेगा, ये खास करके डॉक्टर भी बोलते हैं। तो अगर ये मेरा छोटा सा टिप्स आपको दो तीन टिप्स अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। और आज की वीडियो बस pregnancy टिप्स के था, तो ज़रूर बताइएगा कैसा लगा और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा अपनी राय और आपकी आपको जो प्रॉब्लम है वो भी बताइएगा, या फिर इंस्टाग्राम पे जाके वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हो। Nandini prasad से मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, तो वहाँ का वहाँ पे भी मैं रिप्लाई करती हूँ। और फिर अगर वहाँ पे आप कुछ ऐसा चीज़ शेयर करते हो कि हाँ मैम मेरे साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है, अगर मेरे पास वो वीडियो नहीं होगा तो मैं वीडियो बना दूँगी, अगर वीडियो होगा तो मैं आपके पास शेयर कर दूँगी, जिससे आपको मैं मेरे यूट्यूब पे आकर आप वीडियो देखकर आप फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए आज की वीडियो इतना ही, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा और सावधान रहिएगा, अपने परिवार को भी सुरक्षित रखिएगा क्योंकि कोरोना काल फिर से बढ़ रहा है, तो आप घर में अपना स्वस्थ रहिएगा। Bye, take care.